नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News, मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरिज, तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं तुलसी का पौधा ना केवल औशधी है बलकि इसमें धन की देवी लक्षमी का वास माना जाता है प्राय हिंदू घरों में लगे तुलसी के पौधे के नीचे दीपक जलाया जाता है रोज शाम को तुलसी के नीचे दीपक जलाने से घर की दरिदरता दूर होती है लक्षमी घर में निवास करती है शास्त्रों में तुलसी के नीचे दिपक जलाने के लिए कुछ विधियां बताई गई हैं दरसल माना जाता है कि यदि दीपक को आसन देकर तुलसी के नीचे नहीं रखा जाए तो माता लक्षमी आसन ग्रहन नहीं कर पाती साथ ही चावल को लक्षमी प्रियेधान भी माना जाता है इसलिए कहा जाता है कि पूजन के समय दीपक को चावल का आसन देने से घर में स्थिर लक्षमी का निवास होता है शास्त्रों में ऐसा उलेक भी मिलता है तुलसी के पौधे के नीचे चावल का आसन बिछा कर उस पर घी अत्वा तेल का दीपक जलाने से धनलाब होता है और ऐसा होने से इसमें दरिदर्ता वास नहीं करती साथ ही घर में दरिदर्ता का भी वास ना होने से इसका लाब हमें मिलता है तुलसी माता की पूजा में दीपक के नीचे चावल रखने चाहिए शास्त्रों में चावल को शुधता का प्रतीक मान झाल, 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 झाल.